नमस्ते, welcome to Indian Lazeez food and art. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मटर पनीर की रेसिपी। मटर पनीर खाना सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है तो आज हम मटर पनीर बनाएँगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप में से जो भी मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मटर पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने तीन टमाटर, दो प्याज, एक टुकड़ा अदरक का और ये कुछ लहसुन की कलियाँ ली है। इनका हमें पेस्ट बनाना है। अब मैं एक कढ़ाई में तेल डालूँगी गर्म होने के लिए। तेल गर्म होने के बाद इसके अंदर मैं एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और दो लौंग डाल दूँगी। इसके बाद एक छोटी चम्मच ज़ीरा डालूँगी। जब ज़ीरा थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, उसके अंदर मैं एक प्याज बारीक काट के डाल दूँगी। इसे चला के हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। जब प्याज गोल्डन ब्राउन कलर की हो जाए, फिर उसके बाद प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे चलाकर हमें अच्छी तरह से भूनना है। अब मैं इसके अंदर मसाले ऐड करूँगी। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अनुसार इसमें डालना है। मैंने एक छोटी चम्मच नमक डाला है, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालना है और इसे अच्छी तरह से हमें चलाकर भूनना है। दो मिनट तक हमें इसी तरह से मसाले को अच्छी तरह से भूनना है। फिर इसके अंदर हम जो हमने दो टमाटर लिया था उसका पेस्ट डालना है। फिर इसे हम फिर से दो मिनट तक मसाले को अच्छी तरह से भूनेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि मसाले से तेल अलग होने लगेगा, यानी मसाला भुनकर बिल्कुल तैयार है। फिर इसके अंदर हम मटर डालेंगे। ये मैंने दो कप फ्रोज़न मटर लिया है। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो उसे गर्म पानी में डाल के पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पकाएँ, फिर उसके बाद ही उसे मसाले के अंदर डालें। अब मैं इसके अंदर एक गिलास पानी डाल दूँगी और इसे हम ढककर 10 मिनट तक लो फ्लेम पर पकने के लिए रखेंगे। अब 10 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। जब तक मैं पनीर कट कर लेती हूँ। ये मैंने 400 ग्राम पनीर लिया है। आप चाहें तो उसे इस तरह से भी काट सकते हैं ट्रायंगल शेप में, या फिर आप इसे स्क्वायर शेप में भी काट सकते हैं। घर पर पनीर कैसे बनाएँ, इसकी वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर हम दो हरी मिर्च को बारीक काट लेंगे। दस मिनट हो चुका है, एक बार हम सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। आप देखेंगे मटर बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गए हैं। अब मैं इसके अंदर आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटी चम्मच कस्तूरी मेथी का पाउडर डाल दूँगी। फिर मैं इसके अंदर पनीर और हरी मिर्च डाल दूँगी। अब हम इसे अच्छी तरह से चलाकर मिक्स कर लेंगे, इसे भून लेंगे। आप ग्रेवी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपने अकॉर्डिंग ग्रेवी कम ज़्यादा डाल सकते हैं इसके अंदर। अब मैं एक कप इसके अंदर दूध डाल दूँगी। दूध डालने से सब्ज़ी का कलर बहुत ही अच्छा आता है और सब्ज़ी खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।
आप दूध की जगह क्रीम भी डाल सकते हैं। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर रख दूँगी पकने के लिए। पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि सब्ज़ी कितनी अच्छी तरह से सब्ज़ी का कलर आया है। सब्ज़ी के ऊपर मसाले की लाल सी परत आ गई है, जो बहुत ही ज़्यादा देखने में अच्छी लग रही है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। हमें इसी तरह की सब्ज़ी बनानी है पनीर की। तो चलिए अब इसे हम सर्व करते हैं। मटर पनीर को आप नान के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ या ज़ीरा राइस के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। पनीर की और भी बहुत सारी रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी तो आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। अब हम इसे धनिया से गार्निश करेंगे। आप भी इसी तरह से मटर पनीर की सब्ज़ी बनाइए, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। शादी में बनने वाली मटर पनीर की सब्ज़ी आप भी घर पर इसी तरह से बनाएँ और गर्मा गर्म इसे सर्व करें।